मलयालम फिल्म के स्टार दुलकर सलमान की तेलुगु फिल्म sita ramam दक्षिण में पांच अप्रैल को रिलीज हुई। दक्षिण में मिली जबरदस्त सक्सेस के बाद इसे हिंदी में डब करके दो सितंबर को रिलीज किया गया। बिना किसी खास प्रमोशन के फिल्म हिंदी में भी काफी सफल रही। फिल्म की सफलता को लेकर मुंबई में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, जहां पर दुलकर सलमान और फिल्म की हीरोइन mrunal thakur के अलावा फिल्म से जुड़े काफी लोग मौजूद रहे। भारत और पाकिस्तान के बीच पनपती नफरत के दौर में फिल्म sita ramam की प्रेम कहानी कुछ लोगों को शाहरुख खान की फिल्म वीर ज़ारा की याद दिलाती है, तो जाहिर सी बात है कंपैरिजन तो होगा ही। दुलकर सलमान कहते हैं, मैं शाहरुख खान का बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ, उनकी फिल्मों से मुझे बहुत प्रेरणा मिली है। वो ना सिर्फ बहुत बड़े स्टार हैं बल्कि बहुत अच्छे इंसान भी हैं।
I'm first and foremost a huge uh, Shah Rukh sir fan, uh, both on screen and off screen. Uh, he's such a uh, model for all of us to sort of uh, follow, uh, especially how he treats people, how he talks to them, how respectful he is towards women. Uh, Shah Rukh sir is one of those people you can be in a room uh, full of hundreds of thousands of people.
Shahrukh Khan सिर्फ एक ही हो सकते हैं, उनसे खुद की तुलना करने का मतलब अपनी बेइज्जती कराने वाली बात होगी। फिल्म की शूटिंग के दौरान अपने अनुभव को साझा करते हुए दुलकर सलमान ने कहा, हमने इसे पिछले साल शूट किया था और हम जहां भी गए कोविड ने हमारा पीछा किया। मैं अब तक पैंतीस फिल्में कर चुका हूं, उन सभी फिल्मों में से ये मेरे करियर की बेहतरीन फिल्म है।
I was presented, uh, in a very real, raw way. I think वो हीरोइन हीरोइन वाली जो बात होती है ना, वो इस फिल्म के थ्रू मुझे वो मिला है। I mean, what a entry यार। When I first saw myself, I was like, sir, ये क्या मतलब, what he was, क्या कितना सोच, कितना ब्रेनस्टॉर्मिंग हुई है उसके पीछे। तो I think this is the first film for me where uh, I got to wear the sari, I got to wear like, you know, the, the, and what saris, man. Sheetal Sharma, God, I'm forever like, uh, you know, will be grateful to him for making me look like Sita Mahalakshmi, that larger than life character.
Sita ramam की कहानी एक ऐसे मोड़ पर खत्म होती है जहां से लगता नहीं कि इस फिल्म का सीक्वल बन सकता है। दुलकर सलमान कहते हैं, मैं सिर्फ अपनी फिल्म के लिए ही नहीं बल्कि और ऐसी फिल्मों की बात कर रहा हूं जो क्लासिक बन जाती हैं। मुझे नहीं लगता कि ऐसी फिल्मों का सीक्वल या रीमेक बनाना चाहिए। कुछ फिल्में बस बन जाती हैं, हम दोबारा चाह कर भी उसे पहले की तरह बेहतरीन नहीं बना सकते। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।